ज़री दोस्तों मैं माहन कुमाउत आज हम बात करेंगे सिंदुगाटी सबबेता के पार थ्री के बारे में पिछले वीडियो में हमने बाचित की थी सिंदुगाटी जो सबबेता थी इंडस वेली सिलाइजेशन और उसमें पाएगे कुछ स्थलों के बारे में तो आज हम दोस्तों बात करेंगे इसके कुछ important questions के बारे में जो mostly exams में पूस्टते हैं तो start करते हैं आज़का topic Just look at the board तो इसके कुछ important questions पहला question है सिंदू घड़ी सब्गेता के जो साहर थे उनकी गलियां किस तरह की थी तो हमारा जो answer हो होगा चोड़ी और सीधी यानि बहुत चोड़ी सड़के होती थी और एकदम सीधी होती थी वो दूसरा हड़पा के खंडर किस नदी के तरपर इस्ती थे तो हड़पा जो नगर था जो पाए गया था खुदाई में वो रावी नदी के तरपर था तीसरा है मोजोदाड़ों के खंडर जो किस नदी के तरपर थे वो थे सिंदू नदी के तरपर चोथा है मोजोदाड़ों में सबसे बड़ा भवन उसे धान्यागार नाम से जाना जाता है पांचवा विसास नाना गाद ग्रेट बात कहां मिल जो मोहन जोबाड़ों में मिला छट्वा सिंदु गाठी सब्बेता की लिपी यानि अभी तक पता नहीं कौन से लिपी देवनागरी की और रोमन इस तरह की कौन से लिपी है पर चित्र अंकित किया गया है वो चित्र मिलें अभी तक साथवा सिंदू और तवरस्ता की ताकत थी तो एगरी कल्जर था उसका क्रसी था यानि क्रसी प्रदान वो सब्वेता थी आठवा है हडपा टीले का सरव परतम उलेक चास महसन नहीं किया था अठारासो चब्वी सेस्वी में है लेकिन वो शूर नहीं था कि इस यह सब्वेता आगया उसने क्यों इसका पता लगया था पहली भार कपास उगाने का स्रेश सिंदू काटी सब्वेता के लोगों को जात नेक्स है हडपा की निवासी की स्खेल में रूची रखते थे तो उनका जो फेवरिट जो गेम था वो था सत्रंट चैस नेक्स क्योसन है हडपा सब्वेता की किस नगर को सिंद का बाग आ जाता है ये इंडि इमपोर्डेट है बहुत ओट शाप गिया सिंद का बाग मोँझो जो दारो को का गिया है सिंदू गाटी सपेता में कुल नगर थे च्छ थे हम कब चले इसका हमने फोमला तायर किया है वह हडपा है का मदला हडपा मैं का मों जो दाड़ो के काली बंगा बैका बनावली चेका मदला चहुंगड़ो और लेका मदला लोथल जो को नेक्स ऑその हम 2019 काली बंग्र इस्तीत या नी हर्मानगुर्व और म काली बंगरफी नीर्ख मेर में जो रास्तां राज्य में तो उमीद गरतों को पसंद आया हो गया तो सीखते रिजी की अपना ग्रो करते रही है जहींद बंदे मातल